दोस्तों, WWE ने हमेशा से ही फैंस के दिलों में अपनी एक अलग ही जगा बनाई हैं WWE को नॉर्मल रेसलिंग एंटर्टेन्मेंट शो के नजरिये से नहीं देखा जा सकता क्योंकि WWE एक एंटर्टेन्मेंट शो के मुकाबले कई गुना बहतर है लोग सिर्फ WWE को ही नहीं बलकि WWE के रिंग में लडने वाले रेसलर्स को भी बहुत जादा पसंद करते हैं और WWE के इन जबरदस्त खिलाडियों के बारे में जानने के लिए हमेशा बेकरार रहते हैं WWE की रिंग में ये खिलाड़ी जितने मज़ेदार और धासू नजर आते हैं नीजी जिन्दगी में भी वो उतने ही अच्छे और फैमिली में हैं इन रेसलर्स की पतनिया तो इनसे बहुत ही जादा खुश रहती हैं और इन रेसलर्स की पतनिया भी इनके साथ साथ किसी का भी ध्यान अपनी तरफ आकरशित कर सकती हैं क्योंकि WWE के इन रेसलर्स की वाइफ बहुत ही जादा खुबसूरत हैं तो दोस्तों अगर आप WWE की रेसलर्स की पतनियों के बारे में जानना चाते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। ब्री बेला भी डेनियल ब्राइन की वाइफ का नाम ब्री बेला है। ब्री बेला भी डेनियल ब्राइन की ही तरह रेसलिंग से बिलॉंग करती है। इतना ही नहीं, Brie Bella wrestler होने के साथ साथ एक model, YouTuber और मेरी तरह voice artist भी है साल 2014 में Daniel Bryan और Brie Bella की शादी हुई थी, तब से हमेशा ये एक happy couple के रूप में नज़र आते हैं CM Punk की wife AJ Lee ना सिर्फ बहुत ही खुबसूरत है, बलकि बहुत ही talented भी है AJ Lee wrestling के अलावा acting और writing में भी काफी अच्छी है, CM Punk और AJ Lee एक साथ काफी अच्छे और खुश दिखाई देते हैं नमबर 3, Tyson Kid Tyson Kid की wife है Natalia, Natalia बहुत ही खुबसूरत है, शादी के कई साल बाद भी, Tyson Kid और Natalia के बीच वही प्यार और स्पार्क देखने को मिलता है Natalia भी WWE की एक famous wrestler है नमबर 4, Triple H Triple H की बीवी कोई और नहीं बलकि Stephanie McMahon है वैसे तो इन दोनों की शादी साल 2003 में ही हो गई थी, लेकिन आज भी ये couple एक साथ काफी अच्छा समय बिताते हैं और हर जगह एक साथ ही spot भी किये जाते हैं Stephanie McMahon पेशे से एक business woman और एक wrestler भी है ये एक screenwriter भी है और voice actor भी है इनकी ये skills इनकी personality को और भी खुबसूरत बना देती है WWE की रिंग के सबसे खतरनाक खिलाड़ी The Undertaker की एक बहुत ही खुबसूरत और hot wife है इनकी wife का नाम Michelle McCool है Michelle McCool, WWE की सबसे popular female wrestlers में से एक है इन्होंने अपने career के दोरान WWE में कई खिताब जीते हैं The Undertaker और Michelle McCool की जोड़ी इनके फैंस को बहुत अच्छी लगती है Randy Orton जिनने WWE की रिंग का Prince Charming और Handsome मुंडा कहा जाता है उनकी बीवी भी किसी hot beauty model से कम नहीं है Randy Orton की बीवी का नाम Kim Mary Kessler है Randy Orton और Kim Mary Kessler एक romantic शादी शुदा कपल है इन दोनों की romantic pictures को social media platforms पर कई बार देखा गया है The Rock की पतनी कोई और नहीं बल्की famous singer Lauren Hashian है पहले तो The Rock और Lauren एक साथ जादा नहीं दिखाई देते थे लेकिन 9 साल की relationship के बाद ही 2019 में इन्होंने शादी कर ली WWE के tough wrestler Brock Lesnar की पतनी का नाम सेबल है सेबल वैसे तो WWE की ring की wrestler है साथ ही वो एक खुबसूरत model भी है और film actor भी है Brock Lesnar और सेबल की जोड़ी शानदार नजर आती है ring में कई बार इन दोनों को एक साथ देखा गया है Roman Reigns Roman Reigns और गैलिना बेकर एक perfect couple के तौर पर जाने जाते है दोनों Mia B.V की तस्वीरे सोचल मेडिया पर काफी तेजी से वाइरल होती है Red Carpet पर भी इन्हें अकसर साथ ही देखा जाता है The Miz की बीवी The Miz ने WWE की diva Maryse Quellett से शादी की है Maryse Quellett WWE की रिंग की सबसे successful female wrestlers में गिनी जाती है The Miz और Maryse की जोड़ी इनके fans को बहुत पसंद आती है इन दोनों couple को हमेशा एक साथ spot किया जाता है Seth Rollins की बीवी Seth Rollins की पत्नी का नाम Becky Lynch है Becky Lynch और Seth Rollins दोनों ही WWE के famous wrestler है Becky Lynch ने तो WWE game के diva title को भी अपने नाम किया था ये दोनों काफी समय से एक दूसरे को date कर रहे थे हाल ही में ये दोनों engage हो चुके है WWE के अलग-अलग events में ये दोनों अकसर साथ spot किये जाते है WWE के ring में अपने अलग अंदास के लिए पहचाने जाने वाले गोल्डस्ट की पत्मी का नाम टारेल मरी रोनेल्स है टारेल मरी रोनेल्स एक occasional wrestler होने के साथ साथ एक TV host भी है जिन्हे fans काफी पसंद करते हैं गोल्डस्ट और टारेल मरी रोनेल्स की जोड़ी fans को काफी अच्छी लगती है WWE के फैंस के दिलों पर राज करने वाले wrestler जॉन सीना की पत्मी का नाम शाय शारियत जादे है दूसरे wrestler की तरह जॉन सीना की वाइफ रेसलिंग फिल्ड से बिलॉंग नहीं करती हैं बलकि वो एक engineer है शाय शारियत जादे के साथ कई बार Controversy में रह चुके हैं जॉन सीना जॉन सीना ने साल 2020 में इन से शादी की है और आज ये दोनों happy couple के तौर पर जिंदिगी जी रहे हैं डूसर बिल गोल्डबर्ग WWE के legend खिलाडी बिल गोल्डबर्ग की पत्नी का नाम वेंडा फेरेटन है इन दोनों की शादी साल 2003 में हो गई थी वेंडा फेरेटन अपने समय की एक famous stunt performer और body double रह चुकी है ये कपल अकसर hall of fame में भी दिखाई देते हैं WWE के खुशाल शादी शुदा जोड़ों में इन दोनों का नाम भी शामिल है कर्ट Engle की पत्मी बहुत ही खुबसूरत है कर्ट Engle की Wife किसी Deva या Film Actress से कम नहीं लगती है कर्ट Engle की Wife का नाम Giovenna Yanotti है Giovenna Yanotti पेशे से एक actor है कर्ट और Giovenna एक happy couple है इन दोनों को अलग अलग जगह पर एक साथ इस्पॉर्ट किया जाता है नमबर 16 रे मिस्टीरियो रे मिस्टीरियो डब्ली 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 की रिंग में एक मास्क के साथ काफी अलग दिखाई देते हैं लेकिन मास्क के पीछे रे मिस्टीरियो काफी हैं उनकी वाइफ का नाम एंजी गुटीरेज हैं ये दोनों अकसर सोशल मेडिया पर अपनी प्यार भर पेशे से एक मॉडल है, साथ फुट के बिग शो के सामने बेस केटर डेमॉस काफी छोटी नजर आते हैं, लेकिन फिर भी ये दोनों काफी हैपी कपल हैं, बिग शो और उनकी वाइफ के बीच के प्यार को कई बार स्पोटलाइट में भी देखा गया है, नमबर 18, केन की खुबसूरत है, क्रिस्टल गियोंस जेकब्स एक प्रोफेशनल फिटनेस कोच हैं, केन और उनकी वाइफ को डबली डबली की रिंग के अलावा, कई अलग अलग जगहों पर भी स्पोट किया गया है बटिस्टा, बटिस्टा डबली डबली की रिंग के ना सिर्फ एक प्रोफेशनल रेसलर है, बलकि एक मार्शल आर्ट आर्टिस्ट भी है, इन पर हमने एक वीडियो भी बनाया है, अगर नहीं देखा है तो जाकर देखिए, डेव बटिस्टा की बीवी कोई और नहीं, बल बहुत कम लोग जानते हैं, दग्रेट खली की वाइफ का नाम हर्मिंदर कौर है, दग्रेट खली से शादी करने के बाद हर्मिंदर कौर लाइम लाइट में आने लगी है, वैसे तो खली और हर्मिंदर की एक टिपिकल अरेंज मैरिज हुई थी, लेकिन इन दोनों के बीच काफी प्यार देखने को मिलता है, तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा, तो जल्दी से इस वीडियो पर लाइक, कॉमेंट, शेर कर डालिए, और ऐसे ही धमाकेदार वीडियोस देखने के लिए, हमारे चैनल सेलेप्स फॉर स्टाइल पर बने रहिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, शुक्रिया